नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस सेशन में। हम लेके आए हैं प्रीवियस ईयर chemistry के क्वेश्चंस जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे Himachal Pradesh TET medical and non medical दोनों स्ट्रीम्स के लिए। तो ये वीडियो नंबर फाइव है और आज हम डिस्कस करेंगे, वो करेंगे HPTET November 2022 का क्वेश्चन पेपर। इससे पहले हमने जुलाई 2022 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया था, तो वो भी आप वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। तो ये वीडियो नंबर फाइव रहेगी आपके HPTET एग्जाम के लिए, जो कि नवंबर 2023 में होने वाला है। देखिए पहला क्वेश्चन है, the first organic compound is prepared. पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा बनाया गया था? ऑप्शंस है methane, acetic acid, methyl alcohol and urea. भाई इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यूरिया। यूरिया सबसे पहले बनाया गया था लेबोरेटरी में और किसके द्वारा बनाया गया था? उनका नाम था होलर। होलर भाई साहब थे ये, ठीक है जी, एक केमिस्ट थे, उन्होंने इसको बनाया था। एफ होलर हम बोलते हैं। कब बनाया था? 1828 में बनाया था, ठीक है। और किससे बनाया था? तो इन्होंने अमोनियम साइनेट लिया था, उसको हीट किया था और जो प्रोडक्ट बना था वो बना था अमोनिया। अगर मैं इसका रिएक्शन यहाँ पे लिखना चाहूँ तो N H four, N H four C N O, ये हो गया अमोनियम साइनेट। इसको क्या किया? हीट किया और हमारे पास जो प्रोडक्ट बना वो बना अमोनिया। अमोनिया का स्ट्रक्चर फार्मूला भी देख लीजिएगा और केमिकल फार्मूला भी देख लीजिएगा। तो क्या है ये? सी ओ एन एच फोर, इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। और एन एच फोर सी ओ ये बन गया हमारे पास अमोनिया। और ये किससे बना भाई? अमोनियम, अमोनियम साइनेट से, अमोनियम साइनेट। ये बात ध्यान में रखनी है भाई, क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है, बताओ यूरिया कब बनाया गया, तो 1828 आंसर हो जाएगा। किसके द्वारा बनाया गया? होलर द्वारा बनाया गया। अगर पूछ लेगा कि what is the structural formula of urea, तो भी आप इसका आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यस, देखिएगा, the oxidation number of iron in FeCO5, FeCO5, तो ये क्या है? एक कोऑर्डिनेट कंपाउंड है। इसमें हमें बताना है कि आयरन का ऑक्सीडेशन नंबर क्या है। तो देखिए उसके लिए सबसे पहले हमें ये जो CO है, कार्बोनाइल है, इसका हमें पता होना चाहिए भाई इसके ऊपर कितना जो नंबर होता है। तो ये एक नेचुरल लिगेंड है। कैसा लिगेंड है? नेचुरल लिगेंड, नेचुरल लिगेंड है। तो इसके ऊपर कौन सा चार्ज होता है भाई? जीरो चार्ज होता है। तो अगर हम आयरन का एक्स मान लेते हैं तो x plus zero is equal to zero और x is equal to zero आ जाएगा। हमारा आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। भाई आयरन का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो है, कितना रहेगा? जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Yes, which of the following particulates is most toxic? बोला कि सबसे ज्यादा टॉक्सिक कौन सा है इनमें से। एक तो आ गया स्मॉग आ गया भाई, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स आ गया, शूट आ गया एंड फ्लाई ऐश आ गया। तो देखिएगा सबसे ज्यादा टॉक्सिक यहाँ पे हो जाएगी soot, option number C, option number C is correct answer. अब ये शूट क्या होता है इसके बारे में जान लेते हैं। तो ये कब निकलती है? जब इनकम्प्लीट कंबशन होती है। क्या होती है? Incomplete combustion, incomplete combustion of hydrocarbons, hydrocarbons. और इस इनकम्प्लीट कंबशन, हाइड्रोकार्बन की इनकम्प्लीट कंबशन से क्या मिलता है? Impure carbon, impure carbon particles मिलते हैं भाई, ठीक है। और इन्हीं की वजह से, इन्हीं की वजह से क्या होता है, फिर डिजीज होते हैं, जैसे कि लंग डिजीज हो गया, लंग डिजीज हो गया। और अगर हम बात कर लेते हैं तो लंग कैंसर जैसी चीजें देखने को मिलती हैं। तो सबसे हार्मफुल, देखो लंग डिजीज एंड कैंसर की बात हो रही है तो सबसे हार्मफुल क्या हो जाएगा भाई? ऑप्शन नंबर सी शूट हो जाएगा, जिसको हम क्या बोलते हैं हिंदी में, कालिख बोला जाता है, ठीक है। अगर हम बात कर लेते हैं स्मॉग की, तो स्मॉग क्या चीज होती है? तो हम सभी को पता है कि जब केमिकल पॉल्यूटेंट एयर में सनलाइट से रिएक्ट करते हैं तो स्मॉग उत्पन्न होती है, धुंध उत्पन्न होती है। तो यहाँ पे इसके लिए भी लिख लेते हैं, स्मॉग के लिए लिख लेते हैं भाई क्या है ये, ये है जब chemical pollutants, chemical pollutants react with, react with sunlight, तब स्मॉग जो है वो उत्पन्न होती है। और इनऑर्गेनिक कंपाउंड, बहुत सारे इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, जैसे लेड हो गया, मरकरी हो गया, ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड में आ जाएंगे। और फ्लाई ऐश भी, जो हमारी राख होती है वो फ्लाई ऐश में आ जाएगी, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, the, the element used for vulcanisation of rubber. तो बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है और एग्जामिनर का एक फेवरेट क्वेश्चन जो है ये देखने को मिलता है। तो वल्केनाइजेशन ऑफ रबर में कौन सा एलिमेंट यूज होता है? ऑप्शन देखिएगा, potassium, zinc, sulphur and bromine. भाई सबसे सही आंसर हो जाएगा sulphur, option number C, option number C. जो वल्केनाइजेशन ऑफ रबर है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है भाई, इसको पढ़ लीजिए।
अगला क्वेश्चन देखेंगे। Yes, BOD is a measure of, बोला बीओडी किसका माप है? ऑप्शंस आपके सामने है, organic pollutants in water, inorganic pollutants in water and particle matter in water और नन ऑफ these. भाई तो बीओडी इसकी फुल फॉर्म जो होती है वो हम पहले लिख लेते हैं, तो इसको बोला जाता है बायोलॉजिकल या biochemical, biochemical, biochemical oxygen demand, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। यानी कि जो हमारे वाटर में ऑक्सीजन की ज़रूरत है, अब ऑक्सीजन की ज़रूरत क्यों पड़ेगी? क्योंकि भाई वहाँ पे मैटर है, मैटर को जब हमने क्या करना है, डिग्रेड करना है, तो ऑक्सीजन तो चाहिए ही चाहिए। जब बड़े पार्टिकल्स को छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट करना है तो ऑक्सीजन तो चाहिए ही। तो जो छोटे-छोटे जीव, जीव होते हैं वो क्या करते हैं, वो ऑक्सीजन का यूज करते हैं इस डिकम्पोजिशन के लिए, और पानी में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। जब पानी की, पानी में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है तब, तब जो पानी में जीव रहते हैं उनको ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो पानी में अनवांटेड प्लांट्स उग जाते हैं। तो आपने देखा होगा कि झीलों के ऊपर बहुत सारे प्लांट्स उग गए हैं, भाई उन्होंने पूरी झील को घेर रखा है, है ना। तो ये सब किसकी वजह से होता है? जब ऑक्सीजन में, जब पानी में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। ठीक है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही रहेगा, ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स इन वाटर, पानी में ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स का इंक्रीज होना। ठीक है, तो ये बात ध्यान में रखिएगा। और, और एक और बात की ये क्या होता है बीओडी, ये होती है amount of oxygen, amount of oxygen dissolved in water, dissolved in water. ठीक है, amount of oxygen dissolved in water, ये बात आपने ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। यस, आगे आ जाता है following reaction is an example of, निम्नलिखित में से जो रिएक्शन आपको दिया है वो कौन सा रिएक्शन है? देखो ZnO plus carbon, it gives zinc and carbon monoxide. अब इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, क्या रिडॉक्स रिएक्शन है, डिस्प्लेसमेंट है, कॉम्बिनेशन है या डबल डिस्प्लेसमेंट है? तो देखिए ये जो रिएक्शन है यहाँ पे अगर हम बात करना चाहें जिंक ऑक्साइड की तो माइनस टू आ जाएगा ऑक्सीजन के ऊपर और प्लस टू जो है वो ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगी जिंक की। जब हम जिंक, अ, रिएक्शन के दूसरी प्रोडक्ट्स में जाते हैं जब हम दूसरी तरफ जा रहे हैं तो जिंक की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है, नेटिव ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होती है किसी भी एलिमेंट की। उसी तरह कार्बन की यहाँ पे देखें तो कार्बन की नेटिव ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होगी, और जब यह प्रोडक्ट में जा रहा है, कार्बन मोनोऑक्साइड बन रहा है, तो इसके पास प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट आ रही है। तो हम बोल सकते हैं कि जिंक की जिंक की क्या हुई भाई, रिडक्शन हुई रिएक्शन में, क्या हुई, रिडक्शन हुई। और अगर हम दूसरी तरफ बात कर लेते हैं तो कार्बन की क्या होती है, कार्बन की ऑक्सीडेशन होती है। क्या होती है, ऑक्सीडेशन होती है। और हमने पढ़ा है कि जब रिडक्शन और ऑक्सीडेशन साथ साथ में होती हैं तो उसको बोलते हैं redox reaction. That is option number one, option number A is correct for this question. Now, now we move to next question. Yes, 37th. Cloud formation occurs due to the process. Cloud formation, cloud यानी कि बादल, बादलों का निर्माण जो होता है वो कौन सी प्रक्रिया से होता है? Evaporation, condensation, transpiration and all of the above. तो इसके लिए भाई all of the above option number D बिल्कुल सही रहेगा। अब देखिएगा इवेपोरेशन क्या होती है, जब सनलाइट जो है, सनलाइट जो है वो पानी के ऊपर पड़ती है, ठीक है, ये पानी है, सनलाइट पानी के ऊपर पड़ रही है और पानी क्या बन रहा है, भाप बनकर ऊपर की तरफ उड़ रहा है, पानी भाप बनकर ऊपर की तरफ उड़ रहा है, उस प्रोसेस को बोल देते हैं इवेपोरेशन, ठीक है, इवेपोरेशन। अब आ जाओ भाई कंडेंसेशन के ऊपर। कंडेंसेशन क्या होती है, जब कोई गैस है, ठीक है, मॉइस्ट एयर है, वो क्या हो रही है, ऊपर जाकर कंडेंस हो रही है, लिक्विड में कन्वर्ट हो रही है। तो इवेपोरेशन प्रोसेस में क्या हुआ, पानी जो है वो भाप बनकर ऊपर की तरफ उठ रहा है और ऊपर क्या है, ऊपर जो है वो प्रेशर चेंज हो रहा है, प्रेशर चेंज होने की वजह से वो एयर जो है वो वाटर का रूप ले लेती है, वाटर ड्रॉपलेट्स का रूप ले लेती है और वहां पे क्या बन जाता है, बादल बन जाता है। क्या बन जाता है, बादल बन जाता है। तो ये होती है कंडेंसेशन प्रोसेस। तो ये क्लाउड फॉर्मेशन में इन्वॉल्व है भाई, इवेपोरेशन भी इन्वॉल्व है, कंडेंसेशन भी इन्वॉल्व है। अब ट्रांसपीरेशन पे आ जाओ। ट्रांसपीरेशन का मतलब होता है जो हमारे प्लांट्स हैं, प्लांट्स वाटर की ड्रॉप्स को बाहर निकालते हैं। जैसे कि हमने देखा होगा, अगर हम सुबह उठ के देखें तो प्लांट्स की पत्तियों के ऊपर या डालियों के ऊपर पानी की बूंदें होती हैं, ड्रॉपलेट्स होती हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसपीरेशन। और जब सनलाइट इस पानी के ऊपर पड़ती है या पौधे के ऊपर पड़ती है तो वो जो ड्रॉपलेट्स हैं वो भी इवेपोरेट हो जाती हैं, भाप बन जाती हैं। तो ट्रांसपीरेशन भी क्लाउड फॉर्मेशन में हेल्प करता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही रहेगा इस क्वेश्चन के लिए।
आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन बोलता है कंपोस्ट फर्टिलाइजर्स मेक्स सॉइल। तो देखो ये जो कंपोस्ट फर्टिलाइजर्स होते हैं, ठीक है, जिनको हम कंपोस्ट खाद भी बोलते हैं, ये कैसे होते हैं नेचर में? भाई ये एसिडिक होते हैं। क्या होते हैं? एसिडिक होते हैं, ठीक है। तो इनका यूज कहाँ किया जाएगा? इनका यूज किया जाएगा जहाँ पे हमारी सॉइल जो है वो बेसिक है, ठीक है, बेसिक है। अगर हमारे पास सॉइल बेसिक है, बेसिक यानी कि क्षारीय है, तो हम इसमें क्या करेंगे? कंपोस्ट डालेंगे। कंपोस्ट डालेंगे तो ये क्या बन जाएगी भाई? न्यूट्रल बन जाएगी, ठीक है। कैसी बन जाएगी? न्यूट्रल बन जाएगी। और न्यूट्रल बन जाएगी तो हमारे पौधे के लिए कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो कंपोस्ट फर्टिलाइजर्स क्या करते हैं? सॉइल को न्यूट्रल बनाते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। ये सॉइल को न्यूट्रल करने के लिए और इसकी फर्टिलिटी, फर्टिलिटी को इंक्रीज करने के लिए, इंक्रीज फर्टिलिटी, इंक्रीज फर्टिलिटी, ठीक है। तो option number C. Next question देखिए, yes, tooth decay starts at pH value dash of mouth. Tooth decay यानी कि दांत का खराब होना कब शुरू होता है? जब हमारे मुंह की पीएच वैल्यू कितनी हो जाती है भाई? Seven, five point five, seven point eight या फिर फाइव पॉइंट टू। तो यहाँ पे आंसर जो है वो आ जाएगा option number B, option number B यानी कि लेस देन, लेस देन 5.5। जब हमारे मुंह की पीएच वैल्यू 5.5 पहुंच जाती है या उससे कम हो जाती है तब हमारा टूथ डिके होना स्टार्ट हो जाता है। आगे का क्वेश्चन देखो, yes, electronegativity dash as we move from left to right across the period. मतलब कि एक पीरियड में अगर हम लेफ्ट से राइट, लेफ्ट से राइट जाते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर क्या प्रभाव पड़ता है? क्या वो इंक्रीज डिक्रीज होती है, इंक्रीज होती है, सेम रहती है या फिर नन ऑफ the above. भाई इसके लिए जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इंक्रीज होती है। अब देखिएगा इंक्रीज कैसे हुई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो जैसे ही हम लेफ्ट, लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हैं तो हमें पता है कि साइज क्या होता है, साइज डिक्रीज होता है, साइज डिक्रीज होता है और इंक्रीज क्या होते हैं, इंक्रीज होता है न्यूक्लियर चार्ज।
ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स आते हैं भाई, प्रोटॉन्स आते हैं, तो वहाँ पे न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज हो जाता है और साइज जो है वो स्मॉल हो जाता है, और उसकी वजह से नेट नेगेटिव चार्ज इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, तो जो न्यूक्लियस है, इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच में जो अट्रैक्शन है वो बढ़ जाती है, उस वजह से, उस वजह से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज होती है। ठीक है, अगर हम डाउन द ग्रुप की बात करें तो down the group, down the group, down the group electronegativity क्या होगी भाई, डिक्रीज होगी। क्या होगी, डिक्रीज होगी, क्योंकि नीचे की तरफ क्या होता है, साइज इंक्रीज होता है। तो यहाँ पे आगे बात डिक्रीज की। ठीक, अगला क्वेश्चन देखेंगे। यस, NO2, सॉरी माफ कीजिए, oxide of nitrogen is a coloured gas. कौन सा नाइट्रोजन का ऑक्साइड कलर्ड होता है? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही रहेगा भाई, NO2। और NO2 किस तरह की गैस होती है? यह, ये हमारी, अ, ब्राउनिश कलर की, reddish brown, reddish brown, reddish brown gas होती है NO2। ठीक है, तो ये, अ, नाइट्रोजन का ऑक्साइड है जो कि कैसा होता है, कलर्ड होता है। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है। Yes, the number of neutrons in 17 chlorine 37। तो देखिएगा क्लोरीन का एटॉमिक नंबर, भाई एटॉमिक नंबर हम सभी को पता होना चाहिए, क्लोरीन का कितना होता है 17, और यहाँ पे दिया भी हुआ है। इसमें कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स तो वो भी एटॉमिक नंबर के बराबर होते हैं, जितना उसका एटॉमिक नंबर है उतने ही हमारे पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आएँगे। और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स की बात करेंगे तो that is also equals to atomic number, that is 17। ठीक है, अब हमने पढ़ा है कि न्यूट्रॉन्स क्या होता है, तो number of neutrons, number of neutrons निकालने के लिए फॉर्मूला आता है number of neutrons is equal to mass number minus, mass number minus number of protons, number of protons. ठीक है, तो यहाँ पे मास नंबर क्या आ जाएगा, मास नंबर भाई दिया है, कितना दिया है सर, 37, 37 लिख दो, और नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, 17 है, that is 20। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, option number B 20 is correct answer for this question. तो इस कंसेप्ट से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो प्लीज ये कंसेप्ट आप अपना प्रिपेयर कर लें, number of electron, proton, neutron, mass number और एटॉमिक नंबर वाला।
ठीक है, चलिए जी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यस, बोला टेमरिंड कंटेन्स, टेमरिंड क्या होता है? टेमरिंड होता है इमली। इमली क्या में क्या होता है? क्या सिट्रिक एसिड होता है, क्या टार्टरिक एसिड होता है, क्या सक्सिनिक एसिड होता है, या फिर ऑल ऑफ दी अबव? तो इसके लिए जो बिल्कुल सही आंसर रहेगा वो हो जाएगा tartaric acid. Option number B is correct answer. आगे बढ़ते हैं next question. Yes, 43, dash is an antacid. इनमें से कौन सा एक एंटासिड है? एंटासिड मतलब कि जो एसिडिटी को रिमूव करने के काम आता है, remove acidity, to remove acidity. ठीक है, तो हमारे पेट में जब गड़बड़ हो जाती है, एसिडिटी इंक्रीज हो जाती है, तब हम एंटासिड लेते हैं। तो देखो ये जो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है, aluminium, aluminium hydroxide, it is also used as antacid as well as magnesium hydroxide, जिसको कि हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी बोलते हैं, is also used for antacid, as used as antacid. So our correct answer will be option number D. Option number D, that is a mixture of aluminium hydroxide and magnesium hydroxide. Option number D will be the correct answer. ठीक है, mixture of aluminium hydroxide and magnesium hydroxide. Now we move to next question. Yes, dash disease is caused by the air pollution. कौन सा रोग एयर पोल्यूशन की वजह से होता है? तो देखो एयर पोल्यूशन, एयर का काम हम कहाँ पे सांस लेने के लिए करते हैं, तो वातावरण में जितनी भी हवा है वो हमारे अंदर जाती है। अगर हवा खराब होगी तो कहाँ पे फर्क पड़ेगा? हमारे लंग्स पे, हमारे फेफड़ों पे फर्क पड़ेगा। तो फेफड़ों से जुड़ा हुआ यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी लग रहा है, ब्रोंक-, ब्रोंकाइटिस, और जिसको कि लंग कैंसर भी बोलते हैं। तो ये ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ब्रोंकाइटिस। ऑलराइट, और जॉन्डिस किससे होता है? भी गंदा पानी पीने से, ठीक है। मलेरिया मच्छर के काटने से होता है, और टाइफाइड भी एक तरह से हो जाता है गंदा पानी पीने से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। यस, तो आज की वीडियो यहीं तक थी, हमारे आज के क्वेश्चन यहीं तक थे। अब, अ, नेक्स्ट पार्ट में हम ये जो, अ, हमारा बचा हुआ है क्वेश्चन पेपर पूरा का पूरा कंप्लीट कर लेंगे, जो कि 2022 नवंबर का जो टेट हुआ है वो चला हुआ है। और ये कौन सी स्ट्रीम का है? Non medical का है। भाई ये दोनों स्ट्रीम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, मेडिकल हो चाहे नॉन मेडिकल हो, वहां पे chemistry पूछी जाती है। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शेयर जरूर करिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। जय हिंद।